हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्टडी K Plus पर। दोस्तों, इससे पहले हमने 1.2 पिछले वीडियो में पढ़ लिए थे class 9 का। इसमें हम पढ़ेंगे class 9 का 1.3 एक्सरसाइज। तो इसमें देखिए क्या कहता है, आपने बचपन में भागा देना जरूर सीखे होंगे, उसी प्रकार से यहाँ भी भागा देना है, लेकिन यहाँ कुछ तरीका अलग होगा। यहाँ आपको बताना है कि कौन सा भाग देने पर उसका जो दशमलव प्रसार है वो शांत है कि अशांत है। इसको जानने के लिए आपको चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि किसका दशमलव प्रसार शांत है और किसका अशांत। तो देखिए, सबसे पहले देखते हैं कि शांत किसे कहते हैं और अशांत किसे कहते हैं। शांत दशमलव प्रसार का शांत वह कहलाता है जिसे हम भागा देने पर उसका जो शेषफल है वो जीरो आ जाए तो उसे हम कहेंगे कि इसका दशमलव प्रसार शांत है। और यदि हम भागा देंगे और जो उसका शेषफल है वो जीरो ना होके बार बार संख्या रिपीट करने लगे उसे अशांत कहते हैं। तो चलिए क्वेश्चन पर देखते हैं क्या क्या लिखा हुआ है आपका। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है छत्तीस बटा सौ। तो छत्तीस बटा सौ को आपको भागा देकर देखना है क्या इसका जो शेषफल होगा वो जीरो होगा या नहीं। यदि जीरो होगा तो इसका दशमलव प्रसार शांत होगा और नहीं होगा तो इसका दशमलव प्रसार अशांत होगा। तो चलिए भागा देकर देखते हैं इसमें कि इसका दशमलव प्रसार शांत है या अशांत। सौ है और यहाँ छत्तीस है तो जाएगा नहीं, तो इसलिए सबसे पहले यहाँ एक हम पॉइंट लेंगे और इसके बाद यहाँ जीरो बैठाएंगे। अब इसको तीन से डिवाइड करेंगे, सौ तिया तीन सौ, नीचे कितना बचा साठ बचा। फिर अब इसको हम क्या करेंगे, अब यहाँ कितना बार में जाएगा ये छह बार में जाएगा, छह बार में जाएगा तो यहाँ एक जीरो बैठेगा। अब ये छह सौ हो गया। अब छह सौ को फिर घटाएंगे तो इसका जो शेषफल आया वो जीरो आया है, तो इसका शेषफल जीरो आया है। इसका मतलब हम यह लिख सकते हैं इस प्रकार से छत्तीस बटा सौ का दशमलव प्रसार, दशमलव प्रसार शांत है। ठीक है, शांत है। दूसरा क्वेश्चन देखिए क्या कहता है इसमें कि दूसरा क्वेश्चन में लिखा हुआ आपका एक बटा ग्यारह। इसमें देखिए कि इसका दशमलव प्रसार शांत है या अशांत। तो उसी प्रकार से यहाँ भी डिवाइड करना है, डिवाइड करना है एक को, ग्यारह से डिवाइड करना है एक को, तो एक बार में तो जाएगा नहीं, तो इसलिए इसको सबसे पहले हम पॉइंट लेंगे और पॉइंट लेने के बाद दशमलव लेंगे और इसको दस लिखेंगे। फिर भी ये यहाँ छोटा हो जा रहा है डिवाइडर से, तो इसके लिए फिर हम एक और जीरो लेंगे और यहाँ पर हम ये जीरो के बदले यहाँ बैठाएंगे। अब ये हो गया सौ। अब इसको ग्यारह से डिवाइड करेंगे तो सबसे पहले नौ बार में जाएगा, ग्यारह नवा निन्यानवे बचा एक। फिर वही प्रक्रिया आएगी कि इसमें जीरो बिठाए, फिर यहाँ जो है सो दस ही हुआ, फिर ये नहीं जाएगा तो जीरो बैठा के इसको हम सौ करेंगे और फिर नाइन बार में ये जाएगा निन्यानवे। अब फिर बचा यहाँ एक, मतलब ये देख रहे हैं हम कि बार बार एक एक आ रहा है। शुरू में भी एक था, फिर जब दिए तब फिर एक आया, फिर इसका शेषफल एक आया, और जो ये संख्या रिपीट कर रहा है जीरो नौ जीरो नौ जीरो नौ, ये बार बार आपके आते रहेगा। तो इसका हम इस प्रकार से लिख सकते हैं कि एक बटा ग्यारह का दशमलव प्रसार, दशमलव प्रसार अशांत है। क्या लिखेंगे? अशांत है। क्योंकि अशांत इसलिए लिखे क्योंकि इसका जो शेषफल है वो जीरो नहीं हो रहा है, ये संख्या बार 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 रिपीट करते रहेगा, इसलिए इसे ये लिखेंगे इसका दशमलव प्रसार अशांत है। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन देखिए क्या है इसमें। तीसरा क्वेश्चन में थर्ड नंबर में इसमें लिखा है चार पूर्णांक एक बटा आठ। तो चार पूर्णांक एक बटा आठ को हम इस प्रकार लिखेंगे। सबसे पहले आठ तिया आठ चौक बत्तीस और एक तैतीस, तैतीस बटा आठ। तो तैतीस बटा आठ को जब डिवाइड करेंगे हम तो देखिए इसका दशमलव प्रसार शांत है या अशांत। सबसे पहले आठ से भागा देना है तैतीस में, तो ये चल जाएगा आठ चौक बत्तीस बचा एक, एक बचा, फिर यहाँ आठ से डिवाइड करना है एक को तो जाएगा नहीं, तो यहाँ दशमलव लिखेंगे और यहाँ जीरो लिखेंगे। अब चल जाएगा आठ इकाई आठ बचा कितना दो, जब दो बचा फिर एक जीरो बैठाएंगे हम, ये बीस हो गया। बीस होने के बाद ये कितना बार में जाएगा आठ दूना सोलह, जब सोलह हुआ ये सॉरी जब दिख, नहीं दिखा, जीरो हो गया, बीस हो गया। अब बीस को दो से भागा किए तो सोलह हुआ। अब बीस में जब हम सोलह घटाएंगे तो चार बचेगा, कितना बचेगा चार बचेगा। अब चार को फिर जब हम यहाँ जीरो बैठाएंगे डिवाइड करेंगे तो आठ पच्चे चालीस होगा। अब चालीस में चालीस गया तो कट गया, मतलब इसका जो शेषफल है वो जीरो हुआ। अब इसको हम इस प्रकार से लिखेंगे, फिर ये जिस जीरो हो गया तो मतलब इसका जो दशमलव प्रसार होगा वो क्या होगा शांत होगा। जैसे देखिए हम ऐसे लिखेंगे तैतीस बटा आठ का दशमलव प्रसार, दशमलव प्रसार शांत है। ठीक है, समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए चौथा नंबर। और हाँ, इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें यदि आपको पसंद में आ रहा है तो। देखिए इसमें फोर नंबर में क्वेश्चन में क्या कहता है नेक्स्ट में कि तीन बटा तेरह का जो दशमलव प्रसार है वो शांत है या अशांत, इसको हमको हल करना है। तो चलिए देखते हैं कि इसका दशमलव प्रसार शांत है या अशांत।
तेरह को जब हम तीन में डिवाइड लगाएंगे तो ये जाएगा नहीं, तो सबसे पहले यहाँ हम इसको एक दशमलव लेंगे, ठीक है, एक ये हो गया यहाँ तीस। अब जब ये तीस हुआ तो इसको तेरह का जो पहाड़ा पढ़ेंगे तीस आना चाहिए या इससे कम आना चाहिए, तो तेरह दूना छब्बीस, तेरह तिया उनचालीस हो जाता है, इस तीन बार में जाएगा नहीं, दो बार में जाएगा, तेरह दूना छब्बीस, बचा कितना चार। अब चार बचा, अब चार को हम फिर इसको क्या करेंगे, दशमलव के बाद एक जीरो और बैठाएंगे इसमें, अब हो गया चालीस। अब फिर ये तीन बार में जाएगा, तेरह तिया उनचालीस, बचा एक, एक बचा। फिर जब हम तेरह को एक से डिवाइड करेंगे, जब जीरो देके तो दस हुआ, अब ये जाएगा फिर नहीं, तो एक जीरो यहाँ बैठाएंगे और एक जीरो फिर यहाँ बैठाएंगे, अब ये हो गया सौ। अब तेरह को जब हम सौ से भागा लगाएंगे तो कितना बार में जाएगा, तेरह सत्ती इक्यानवे, सात बार में जाएगा, बचेगा कितना नौ, नौ बचा। फिर इसको जब हम डिवाइड करते हैं फिर नब्बे हुआ, अब कितना बार में जाएगा ये, छह बार में जाएगा, तेरह छक अठहत्तर। अब यहाँ कितना बचा, ये बचाएगा यहाँ कितना, बारह बचेगा, बारह बचा। अब जब मेरा ये बारह बचा और यहाँ तेरह है, फिर एक बार में इसको हम देख के देखते हैं, बीस, एक सौ बीस हो गया। अब तेरह से जब एक सौ बीस को हम डिवाइड करेंगे तो नौ बार में जाएगा, तेरह नवा सत्रह से एक सौ सत्रह। अब यहाँ कितना बचा, तीन। अब देखिए ये जो तीन बचा आपका शेषफल, ये वही बचा है जो आपके पहले क्वेश्चन में था, ठीक है। मतलब ये संख्या आपको बार बार रिपीट होते जाएंगे। जब आप फिर यहाँ से इसको शुरू करेंगे तो फिर आपके पास यही सब संख्या रिपीट करने लगेगा। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि इसका जो दशमलव प्रसार है वो क्या है, अशांत है। इसका दशमलव प्रसार, प्रसार अशांत है, अशांत है, ठीक है। अब जो फाइव नंबर क्वेश्चन है इसमें देखिए, फाइव नंबर क्वेश्चन में क्या कहता है कि दो बटा ग्यारह का दशमलव प्रसार शांत है या अशांत। तो देखिए इसको डिवाइड करके देखते हैं तभी पता चलेगा। तो इसमें सबसे पहले ग्यारह को दो में भागा लगाएंगे तो जाएगा नहीं, तो इसके लिए सबसे पहले हम एक दशमलव लेंगे, तब ये हो गया बीस। अब यहाँ से एक बार में जाएगा ग्यारह, अब इसको यहाँ से घटाएंगे, घटाने पर कितना बचा, बीस में ग्यारह गया तो नौ बचा। अब देखेंगे इसको कि यहाँ ग्यारह यहाँ नौ है, फिर भी नहीं जाएगा, तो फिर दशमलव के बाद एक जीरो बैठा है, तब कितना हो गया ये आठ बार में जाएगा, ग्यारह आठ अट्ठासी, फिर कितना बचा, दो बचा। अब इसको देखते हैं, जब ये दो बचा तो पहले वाला ही हमारा पास जो संख्या थी वही संख्या फिर रिपीट होने लगी। मतलब आप फिर अब जब इसको में भागा लगाएंगे तो बार बार ये संख्या रिपीट करेगा, एक आठ एक आठ एक आठ बार बार आएगा और बार बार शेषफल जो आपके पास आएगा वो यही आएगा दो। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं दो बटा ग्यारह का दशमलव प्रसार अशांत है, अशांत है, ठीक है। इसका अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, देखिए इसमें क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या कह रहा है कि तीन सौ उनतीस डिवाइडेड में चार सौ, मतलब जब तीन सौ उनतीस में चार सौ से भागा लगाएंगे तो इसका जो दशमलव प्रसार है वो शांत है या अशांत। तो चलिए देखते हैं इसमें चार सौ जब तीन सौ उनतीस में भागा लगाएंगे तो इसमें देखेंगे इसका दशमलव प्रसार शांत है या अशांत। तो यहाँ चार सौ है, यहाँ तीन सौ उनतीस है, तो जाएगा नहीं, इसलिए सबसे पहले हम एक दशमलव लेंगे, दशमलव के बाद यहाँ हम एक जीरो बैठाएंगे। अब इसमें देखते हैं कि कितना बार में पढ़ेंगे जो जाएगा, आठ चौक बत्तीस, तो आठ बार में जाएगा बत्तीस सौ, आठ बार में जाएगा बत्तीस सौ। अब यहाँ कितना बचा, नब्बे बचा, बत्तीस सौ नब्बे में बत्तीस सौ चल गया तो नब्बे बचा। अब देखते हैं ये नब्बे है या चार सौ है, फिर नहीं जाएगा तो यहाँ एक जीरो बैठाएंगे। अब हो गया ये नौ सौ, नौ सौ को कितना बार देंगे चार सौ में, चार सौ दूना आठ सौ, ठीक है। अब बचा यहाँ एक सौ, एक सौ बचा। अब ये एक हजार हो गया। फिर एक हजार में हम जब चार सौ से डिवाइड करेंगे तो कितना होगा, फिर दो ही बार में जाएगा, चार सौ दूना आठ सौ। अब कितना बचा यहाँ, दो सौ बचा, ठीक है। जब दो सौ बचा यहाँ, अब इसको हम देखते हैं क्या करेंगे, यहाँ चार सौ यहाँ दो सौ है, फिर नहीं जाएगा तो फिर एक जीरो बैठाएंगे, दशमलव एक ही बार बैठाएंगे, उसके बाद हम यहाँ जीरो बैठाते जाएंगे। यदि दशमलव बैठाने के बाद भी वो छोटा रहता है तो एक यहाँ जीरो बैठा के यहाँ जीरो बैठाएंगे, समझ रहे हैं ना। तब ये दो हजार हो गया। अब दो हजार को हम जब डिवाइड करेंगे चार सौ से तो कितना बार में जाएगा, पांच बार में जाएगा, पांच चौक बीस, ठीक है। अब इसका जो शेषफल हुआ वो जीरो हो गया। तो हम यहाँ इस प्रकार लिखेंगे, इसका दशमलव प्रसार किसका, तीन सौ उनतीस और चार सौ का दशमलव प्रसार, दशमलव प्रसार क्या है, शांत है। शांत इसलिए है क्योंकि इसका जो शेषफल है वो जीरो है, ठीक है। अब देखिए जो दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन में क्या कहता है, इसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन है, देखिए दूसरा क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है कि आप जानते हैं कि एक बटा सात बराबर zero point one four two eight five seven पर रेकरिंग है, ठीक है। मतलब इस प्रकार लिखा हुआ है कि आप जानते हैं एक बटा सात बराबर जीरो दशमलव एक चार दो आठ पाँच सात पर ऊपर ऐसे पूरा ये रेकरिंग है। मतलब कहने का मतलब ये है कि ये संख्याएं बार बार रिपीट होंगी, ठीक है। जिसके ऊपर रेकरिंग होता है, जैसे एक के ऊपर हम रेकरिंग लगाते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि एक को हम बार बार एक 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 इन्फिनिटिव तक लिखते जाएंगे, ठीक है। ये हो गया। मतलब हम यहाँ यदि ऐसे करेंगे ये तो मतलब ये दो है जो बार बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो इसी का मतलब रेकरिंग का मतलब यही होता है। ये यदि चार पर तक है तो इसका मतलब ऐसे होगा कि तीन के बाद चार दो, फिर चार दो, फिर चार दो, ये चार दो चार दो बार बार रिपीट होते रहेगा, ठीक है। ये रेकरिंग का मतलब यही होता है। तो इसमें क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि आप जानते हैं कि एक बटा सात बराबर इतना होता है, तो वास्तव में लंबा भाग दिए बिना क्या आप यह बता सकते हैं कि दो बटा सात, तीन बटा सात, चार बटा सात, पाँच बटा सात और छः बटा सात के दशमलव प्रसार क्या हैं। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ लिखना है सबसे पहले प्रश्न से, प्रश्न से, प्रश्न से इसलिए लिखना है क्योंकि हमको जो प्रश्न में दिया हुआ है कि एक बटा सात बराबर zero point one four two eight five seven पर जो है वो रेकरिंग दिया हुआ है, ठीक है, इतना दिया हुआ है, इसलिए हम इसलिए लिखे प्रश्न से। तो अब देखिए जो लिखा हुआ है क्वेश्चन में कि दो बटा सात का क्या होगा, ठीक है, दो बटा सात का क्या होगा, तो दो बटा सात को हम इस प्रकार लिख सकते हैं, दो गुने एक बटा सात, जब दो को गुना करेंगे फिर वही होगा एक बटा सात। अब एक बटा सात का वैल्यू हमारे क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है, प्रश्न से जो लिखे हम एक बटा सात का दिया हुआ है, तो दो बटा सात का क्या होगा, इसका डबल होगा, इसमें हम पूरे में दो से गुना कर देंगे, यानी कि ऐसे होगा ये। अब इसको सेम उसी प्रकार से लिखना है, तीन बटा सात दिया हुआ है तो तीन को तीन गुने एक बटा सात लिख सकते हैं। अब एक बटा सात का जो मेरा वैल्यू है वो यहाँ दिया हुआ है कि एक बटा सात का वैल्यू कितना होता है, ये दिया हुआ एक बटा सात का वैल्यू, तो इसको हम तीन से मल्टीपल करेंगे, तीन गुने जीरो पॉइंट एक चार दो आठ पाँच सात से जब तीन को हम गुना करेंगे तो आ जाएगा तीन बटा सात का वैल्यू। जब इसको हम गुना करें तो इसका वैल्यू आएगा zero point four two eight five seven one, ठीक है, इसके ऊपर रेकरिंग चला जाएगा, इसे आप गुना कर लीजिए, इतना आ जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट में है वन चार बटे सात का वैल्यू क्या होगा, तो चार बटे सात का वैल्यू इसी प्रकार से चार गुने एक बटा सात का वैल्यू से गुना कर देना है, zero point one four two eight five seven के ऊपर रेकरिंग दिया हुआ है। जब इसको हम इससे गुना किए तो कितना होगा, ये वैल्यू हो जाएगा आपका five zero point five seven one four two eight हो जाएगा, ठीक है। इसी सेम इसी प्रकार से जब हम एक बटे सात को पाँच से गुना करेंगे तो पाँच बटा सात आ जाएगा, और एक बटा सात का वैल्यू हमारे पास दिया हुआ है, तो इसको गुना करेंगे पाँच गुने कितना करेंगे, जीरो पॉइंट एक चार दो आठ पाँच सात से, ठीक है। तो इसको हम गुना करके मेरे पास जो वैल्यू आएगा वो कितना आएगा, सात जीरो पॉइंट सात एक चार दो आठ पाँच आएगा, ठीक है।
अब जो नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है इसका छः बटा सात का वैल्यू क्या होगा, तो छः बटा सात को भी इसी प्रकार से हम लिख सकते हैं, छः गुने एक बटा सात। अब जो छः को हम एक गुने सात के वैल्यू से गुना करेंगे तो क्या होगा, zero point one four two eight five seven से जब हम इसको गुना करेंगे इसका जो वैल्यू आएगा वो कितना आएगा, zero point eight five seven one four two. ये आपका हो गया आंसर। ठीक है, इसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।